नमस्ते दोस्तों, आज मैं आप लोगों के साथ में शेयर करूंगी अपनी बेटी का मसाज और बाथ का रूटीन। तो सबसे पहले मसाज की एक दीदी आती हैं जिनको प्रॉपर मसाज और प्रॉपर एक्सरसाइजेज़ और प्रॉपर नहलाना आता है। तो दीदी सबसे पहले रूम में एक चटाई बिछा लेती हैं, उसके बाद में वो बैठ जाती हैं और एक कॉटन का, प्योर कॉटन का जो कपड़ा है वो अपने पैरों पे बिछा लेती हैं। मोस्टली जो दीदी लोग होते हैं वो पैरों पे बच्चे को लिटा के मसाज करते हैं। पहले हम सरसों के तेल से करते थे और अब हमने ऑलिव ऑयल से मसाज करना स्टार्ट कर दिया। उसके बाद में एक कटोरी के अंदर हम थोड़ा सा आटा ले लेते हैं क्योंकि बच्चे की लोई बहुत ज़रूरी होती है। उसके लिए हम फ्रेश मलाई लेते हैं, जो सुबह का दूध उबलने के बाद में जो मलाई होती है उस मलाई को उस दूध के अंदर डाल लेते हैं और उसमें हम थोड़ी सी हल्दी डालते हैं। हल्दी ऑप्शनल है, अगर बहुत ज़्यादा ठंडा सा मौसम है तो आप हल्दी डाल सकते हो, लेकिन अगर बहुत ज़्यादा गर्मी का सा मौसम है तो मैं कहूँगी कि आप हल्दी अवॉइड करो। और कुछ बच्चों को हल्दी सूट भी नहीं करती है तो फिर आप देख के डालना कि आपको हल्दी डालना है या नहीं डालना है। अगर आपको मसाज या एक्सरसाइज प्रॉपर करनी नहीं आती हैं तो स्टार्टिंग के सिक्स मंथ्स किसी मसाज वाली को रखना मैंडेटरी है, क्योंकि उस टाइम पे बच्चों की मसाज होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। उसके बाद में हम इसके अंदर सरसों का तेल मिला लेंगे। सरसों का तेल डालने के बाद में इसको आपको अच्छे से मिलाना है कि ये एक हार्ड सी लोई बन जाए। और ये जो लोई है ये बच्चों के बाल कम करने के काम में आती है। अगर बचपन में बच्चों की लोई अच्छे से होती है तो फिर बच्चों के बाल नहीं होते हैं जवानी में। और ऐसा है, जब लीज़ा को हमने बचपन में बहुत अच्छे से लोई किया था तो अभी लीज़ा के बाकी सारे फ्रेंड्स के बाल आ गए हैं, बट लीज़ा के हाथ पैर मुंह पे बिल्कुल भी बाल नहीं हैं। लोई तो तैयार हो गई है। अब दीदी जो है वो गुड्डा को अपनी गोदी के अंदर बिठा लेती हैं। गुड्डा को थोड़ा सा तो मुश्किल होता है कि मुझे क्यों मसाज करानी है, वो चाहती है कि मेरी लाइफ सही चल रही है, क्यों मसाज करा रहे हो। आपको बैकग्राउंड में उसकी थोड़ी आवाज़ें भी आएंगी, आजकल उसने थोड़ा थोड़ा आवाज़ निकालना स्टार्ट कर दिया है और अब उसको दीदी को भी पहचानने लगी है। तो कुछ कुछ बच्चे तो मालिश करा के बहुत खुश होते हैं, कुछ कुछ बच्चे थोड़ा सा रोते हैं, तो आप उनको ऐसे सहलाओ, उनको थोड़ा बहलाओ, अपनी गोदी में रख के मसाज कराओ, कुछ भी कराओ, लेकिन मसाज तो मैंडेटरी है कि करानी ही है। सब ऐसा भी बोलते हैं कि धीरे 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 बच्चे कम रोना स्टार्ट कर देते हैं। एक बार स्टार्टिंग में थोड़ा ज़्यादा रोते हैं, फिर धीरे धीरे उनको समझ में आ जाता है कि ये एक रूटीन है और ये एक फ़ॉलो होगा। उसके बाद में जो मसाज वाली दीदी हैं वो गुड्डा की प्रॉपर मसाज करती हैं, पंद्रह से बीस मिनट लगते हैं, मसाज करती हैं, लोई करती है। तो देखो अभी शांत है, थोड़ी सी सेकंड के अंदर बस ये रोने वाली है, इसने मुंह बनाना स्टार्ट कर दिया है रोने वाला। और अब इसको अच्छा नहीं लग रहा है कि क्यों मुझे छेड़ रहे हो, मैं तो ठीक ही थी, अच्छी भली अपना सो रही थी, अपनी और खेल रही थी, क्यों मुझसे इतनी मेहनत करा रहे हो। मसाज के बाद में दीदी गुड्डा को नहलाने के लिए एक बाल्टी में गर्म पानी ले लेती हैं और एक कटोरी के अंदर हम दही लेते हैं, कभी दूध लेते हैं, कभी मलाई लेते हैं, कभी साबुन लेते हैं, कभी नॉर्मल पानी से नहलाते हैं। हर दिन का अलग रहता है। इस तरह से एक मग्गे के अंदर गर्म पानी लेके जो भी हमने लिक्विड लिया होता है थोड़ा सा ठंडा करते हैं। उसके बाद में मैं गुड्डा के कपड़े निकाल लेती हूँ, लंगोटी पहनानी है या फिर डायपर पहनाना है, कैप, ड्रेस, और टॉवल्स ये सब इकट्ठे कर लेते हैं। उसके बाद में गुड्डा को तैयार कर देते हैं। सबसे पहले उसको लोशन लगाते हैं, हम लोग पाउडर नहीं लगाते हैं बिल्कुल भी। टॉवल्स भी मैं दो लेती हूँ ताकि एकदम भी बच्चा गीला ना हो, एक नीचे लगाते हैं, एक ऊपर रखते हैं जिससे कि हम पहुँचते हैं। ये ड्राई शीट है बच्चे की, जब तक आप उसे कपड़े पहनाते हो तब तक आप वो ड्राई शीट लगाओ, कहीं पे वो सुसु ना कर दे। इस तरह से बहुत सारे क्लॉथ्स बच्चे के रखने पड़ते हैं, सूती के मतलब कॉटन के या फिर ऊपर वाले जो क्लॉथ्स होते हैं लपेटने वाले, थोड़े से गर्म कॉटन के ही। लेकिन उसके बाद में फिर हम सबसे पहले बच्चे की ऐसी जगहों पे लोशन लगाते हैं जहाँ पे कि मरोड़ से होते हैं, मतलब जहाँ पे सलवटें पड़ती हैं। उसके बाद में बच्चे को ड्रेस पहना के इस तरह से लपेट देते हैं, कैप वैप पहना के, और फिर उसको सुला देते हैं। आप लोगों को मेरा ये ब्लॉग कैसा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। बाय।